कहानी की शुरुआत में ही हम चतुर रामालिंगन नाम के एक सक्सेसफुल इंजीनियर को देखते हैं, जो कि अपने पुराने कॉलेज फ्रेंड फरहान कुरैशी को कॉल करता है और रणछोड़ दास छांचर नाम के उन लोगों के एक कॉमन फ्रेंड के बारे में बताता है, जो बात सुनकर फरहान कुरैशी बहुत ही ज़्यादा हैरान होते हैं। और इसके बाद वो प्लेन की इमरजेंसी लैंडिंग करवा कर अपने फ्रेंड राजू रस्तोगी से कांटेक्ट करता है और फिर वो दोनों एक साथ मिलकर चतुर रामालिंगम से मिलने के लिए जाते हैं। और राजू और फरहान दोनों ही अपने पुराने फ्रेंड रणछोड़ दास से मिलने के लिए बहुत एक्साइटेड थे। लेकिन इसके बाद चतुर जब उन लोगों को कहता है कि दस साल पहले किए हुए एक बेट को वो जीत गया है और इसीलिए अब वो रैंचो से मिलने वाला है। और ये सारी बातें सुनकर फरहान और राजू चतुर पर बहुत गुस्सा होते हैं और चतुर उन लोगों से कहता है कि दरअसल रैंचो शिमला में है और फिर वो सब मिलकर रैंचो से मिलने के लिए निकल पड़ते हैं। और इसके बाद हम 10 साल पहले इन लोगों की स्टूडेंट लाइफ की कहानी देखते हैं। अपने इंजीनियरिंग स्टडीज के पहले दिन फरहान आईसीई कॉलेज के हॉस्टल में जाता है और फरहान का ही रूममेट था राजू और चतुर। राजू एक बहुत ही धार्मिक इंसान था और वो पूजा पाठ, ज्योतिष शास्त्र इन सब में यकीन रखता था। इसके बाद रात को फर्स्ट ईयर के सारे स्टूडेंट्स की रैगिंग होती है और इसी दौरान रणछोड़ दास छांचर को वो लोग पहली बार देखते हैं और सीनियर्स उसकी भी रैगिंग करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो अपना दिमाग लगाकर और साइंस का इस्तेमाल करके अपने उसे रैगिंग करने वाले सीनियर को मजा चखाता है। धीरे धीरे फरहान, राजू और रैंचो इन तीनों की अच्छी दोस्ती हो जाती है। रैंचो अपनी पढ़ाई को लेकर बहुत ही पैशनेट था और स्कूल कॉलेज के जो बुकिश नॉलेज था वो उसे कभी भी पसंद नहीं था। वो हमेशा अपने सीनियर्स को, अपने प्रोफेसर्स को चैलेंज करता था और कहता था कि दुनिया की हर जगह में ज्ञान बट रहा है, जहाँ से हो सके समेट लो। उसकी इन सारी बातों से फरहान काफी इम्प्रेस होता है, लेकिन राजू के साथ साथ बाकी सबको रैंचो थोड़ा पागल लगता है। इसके बाद ही इनके कॉलेज की स्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट डॉक्टर वीरू सहस्त्रबुद्धे से इनकी इंट्रोडक्शन होती है, जिन्हें कॉलेज के स्टूडेंट्स वायरस बुलाते थे। और वायरस पहले दिन ही फर्स्ट ईयर के सारे स्टूडेंट्स को उनके एम क्लियर कर देते हैं और इसी दौरान भी रैंचो के साथ वायरस की थोड़ी अनबन हो जाती है। इसके बाद ही हम इस कॉलेज के एक और स्टूडेंट जॉय लोबो को देखते हैं, जो कि एक पर्सनल प्रोजेक्ट को देखकर काफी बिजी था और ये प्रोजेक्ट ऑलमोस्ट कंप्लीट करने के बाद जॉय इसे वायरस को दिखाता है। लेकिन वायरस जॉय को कहते हैं कि वो इस साल ग्रेजुएट नहीं हो सकता क्योंकि उसने अपने कॉलेज के प्रोजेक्ट सबमिट नहीं किए हैं और वो अपने एग्जाम में भी अच्छे मार्क्स नहीं ला सकता। और ये सारी बातें सुनकर जॉय डिप्रेस्ड हो जाता है और वो अपना बनाया हुआ प्रोजेक्ट फेंक देता है और रैंचो ये सब कुछ देख लेता है और वो जॉय का वही प्रोजेक्ट लेकर उसमें थोड़ा और काम करता है और सभी बहुत खुश होते हैं। लेकिन इसके बाद ही ये देखा जाता है कि जॉय सुइसाइड कर लेता है और इस बात से सभी काफी दुखी हो जाते हैं। और जॉय के फ्यूनरल के वक्त रैंचो वायरस से ये कहते हैं कि जॉय ने सुइसाइड नहीं किया था बल्कि उसका मर्डर हुआ है और ये सो कॉल्ड एजुकेशन सिस्टम ने ही जॉय का मर्डर किया है। और रैंचो वायरस को ये समझाने की कोशिश करते हैं कि कैसे इस सिस्टम की वजह से स्टूडेंट्स पर बहुत प्रेशर पड़ता है, उन्हें जो करना होता है वो कर ही नहीं पाते और अगर स्टूडेंट्स अपने मन से सोचकर कुछ प्रैक्टिकल नहीं करेंगे तो वो सीखेंगे कैसे। लेकिन वायरस को रैंचो की किसी भी बात पर कोई भी इंटरेस्ट नहीं था और वायरस रैंचो को सबक सिखाने के लिए उसके दोनों फ्रेंड फरहान और राजू के घर लेटर्स लिखते हैं और उन लोगों के पेरेंट्स को ये कहकर वार्न करते हैं कि उनके घर के बच्चे बुरी संगत में पड़ गए हैं और ऐसा अगर चलता रहा तो वो लोग कभी भी इंजीनियर नहीं बन सकते। और इसके बाद फरहान और राजू दोनों के घर से ही उन लोगों को बुलाया जाता है और फरहान के पिता रैंचो की बहुत इंसल्ट करते हैं। तो दूसरी तरफ राजू के घर में भी जाकर वो लोग राजू के माँ की बहुत सारी दुख भरी बातें सुनते हैं और ऐसे ही घर वालों की डांट सुनकर वो लोग भूखे पेट घूम रहे थे, तभी उन्हें एक शादी के वेन्यू दिखता है और वो लोग खाना खाने के लिए वहाँ पर बिना इनविटेशन के घुस जाते हैं। और वहीं पर ही रैंचो की मुलाकात होती है पिया नाम की एक लड़की के साथ, जिसका फियांसे पिया के साथ बहुत ही रूडली बिहेव कर रहा था जस्ट बिकॉज उसने एक पुरानी घड़ी पहन ली थी। और रैंचो पिया से बात करता है और कहता है कि अगर पिया अपनी जिंदगी में खुश रहना चाहती है तो अपने फियांसे से रिश्ता तोड़ ले। और ये सारी बातें सुनकर पिया बहुत ही इरिटेट होती है। और इसके बाद रैंचो को पता चलता है कि दरअसल ये शादी पिया की बड़ी बहन मोना की है और मोना और पिया दोनों ही वायरस की बेटी है। और वायरस रैंचो, फरहान और राजू इन तीनों को अपनी बेटी की शादी में देखकर बहुत ही गुस्सा करते हैं और वो लोग कुछ बहाना बनाना चाहते थे कि वो एक इन्वेटर बनाना चाहते हैं, इसीलिए research के लिए वो लोग ऐसे पार्टीज में घूम रहे थे। जो वो इसके बाद वायरस राजू और फरहान दोनों को ही अलग से अपने ऑफिस में बुलाते हैं और वो उन लोगों को रैंचो से दूर रहने के लिए कहते हैं और अपनी पढ़ाई पे फोकस करने के लिए कहते हैं। और इन सारी बातों का फरहान पर तो कोई असर नहीं होता, लेकिन राजू अपना रूम चेंज कर लेता है और चतुर रामालिंगम के साथ जाकर रहने लगता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि चतुर फर्स्ट आने के लिए कुछ भी कर सकता है और रैंचो समझ जाता है कि अगर चतुर के साथ राजू रहेगा तो उसकी पढ़ाई इफेक्ट होगी, इसीलिए चतुर को मजा चखाने के लिए रैंचो टीचर्स डे में चतुर के बोलने वाले स्पीच के कुछ वर्ड्स चेंज कर देता है, जिससे कि स्पीच बोलते वक्त पूरे हॉल में सबके सामने उसकी बेइज्जती होती है और इसके वजह से चतुर रैंचो पर बहुत गुस्सा होता है और वो शराब पीकर रैंचो से मिलने के लिए जाता है और उसे चैलेंज करता है कि अगले दस सालों में चतुर यहाँ से बहुत तरक्की कर लेगा, लेकिन रैंचो अपनी जिंदगी में कुछ भी नहीं कर सकता है। और दस साल बाद अपना यही चैलेंज पूरा करके चतुर रैंचो से मिलने के लिए आया था। दूसरी तरफ हम पिया को अपने फियांसे सुहास के साथ देखते हैं और एक बार फिर से एक मॉल में रैंचो और पिया की मुलाकात होती है और रैंचो देखता है कि सुहास ने पिया को एक चार लाख की घड़ी गिफ्ट की है। ये देखकर रैंचो बहुत ही हैरान होता है और पिया रैंचो पर काफी गुस्सा थी कि उसने टीचर्स डे में बोलने वाले स्पीच को चेंज कर दिया था, जिससे पिया के पापा उस वायरस की बहुत बेइज्जती हुई थी और इसी बात का गुस्सा पिया रैंचो पर निकालती है। लेकिन रैंचो पिया को समझाने की कोशिश करता है कि पिया के पापा और उसके फियांसे सुहास जैसे लोग बहुत ही आर्टिफिशियल है और इनके जैसे लोगों के लिए जिंदगी सिर्फ प्रॉफिट और लॉस है, इसके अलावा उन लोगों को और कुछ भी समझ नहीं आता है। और फिर से डेमो देने के लिए वो प्रिया के हाथों से वॉच निकाल लेता है और सुहास को कहता है कि पिया ने इस वॉच को घुमा दिया है और सुहास काफी गुस्सा होता है और वहीं पर ही पिया को इंसल्ट करता है और पिया भी ये बात समझ जाती है कि सुहास के लिए वो कोई मायने ही नहीं रखती है, बस पिया एक मेडिकल स्टूडेंट है और आगे चलकर एक डॉक्टर बनने वाली है जो कि सुहास के रेपुटेशन के लिए अच्छा होगा। और इसके बाद पिया सुहास को उसका दिया हुआ वॉच वापस लौटा देती है और उससे अपना सारा रिश्ता तोड़ देती है। और इसी दौरान ही रैंचो को ये न्यूज़ मिलती है कि राजू के पिता की तबीयत बहुत खराब हो गई है और इसके बाद पिया और रैंचो जाकर राजू के पिता को इमीडिएटली हॉस्पिटल में एडमिट करवाते हैं और इस बार के लिए उनकी जान बच जाती है। और इसके लिए राजू रैंचो से थैंक यू कहता है और रैंचो के साथ इतना रूड होने के लिए वो माफी मांगता है। और इसके बाद ये देखा जाता है कि इन लोगों का एग्जाम होता है और रिजल्ट्स आने के बाद फरहान और राजू देखते हैं कि लिस्ट में उन लोगों का नाम सबसे आखिर में आया है और रैंचो फर्स्ट आया है और चतुर सेकंड। और राजू और फरहान दोनों काफी हैरान थे और उन्हें थोड़ा बुरा भी लग रहा था। और हम देखते हैं कि वायरस और चतुर दोनों ही इस बात से सदमे में थे। इसके बाद वायरस रैंचो को कहते हैं कि राजू और फरहान जब तक रैंचो के साथ है वो लोग पढ़ाई में कभी भी अच्छे नहीं होंगे और उन्हें ना ही तो ग्रेजुएशन के बाद कैंपस से कोई जॉब मिलेगा। और रैंचो कहता है कि वो श्योर है कि उनके दोनों फ्रेंड्स अपनी लाइफ में बहुत तरक्की करेंगे। और वायरस रैंचो को ये चैलेंज करते हैं कि अगर कैंपस में राजू और फरहान में से किसी एक को भी जॉब मिल जाएगा तो वो अपने मूछें काट लेंगे। और ये बात सुनकर रैंचो बहुत ही हैरान होता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि धीरे धीरे पिया और रैंचो दोनों ही एक दूसरे को पसंद करने लगते हैं और ऐसे ही उनके इंजीनियरिंग के चार साल बीत जाते हैं। और अपने फाइनल ईयर में आने के बाद एक दिन फरहान और राजू वायरस से ये पूछते हैं कि अगर कैंपस में जॉब मिलने के बाद भी वो लोग अपने फाइनल एग्जाम्स में फेल हो जाएंगे तो उनके पास ये जॉब रहेगी या नहीं। और ये बात सुनकर वायरस उन लोगों की बहुत इंसल्ट करते हैं और राजू और फरहान इस बात से बहुत दुखी थे। इसके बाद रैंचो इन लोगों को बताते हैं कि इनकी लाइफ में आखिर प्रॉब्लम कहाँ पर है। दरअसल फरहान इंजीनियर बनना ही नहीं चाहता था, वो एक वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है, लेकिन ये बात कभी भी वो अपने पिता को कह नहीं पाया। और फरहान एक बहुत बड़े वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर के अंडर काम करना चाहता है और उसी फोटोग्राफर को फरहान ने एक लेटर भी लिखा है, लेकिन कभी भी उस लेटर को वो पोस्ट नहीं कर पाया। तो दूसरी तरफ राजू अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा डरता है क्योंकि उसके ऊपर उसकी फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, पढ़ाई का प्रेशर और बहुत कुछ चीज़ों को लेकर वो काफ़ी डरता था और इसी डर के वजह से वो अपनी पढ़ाई पर कंसंट्रेट ही नहीं कर पाता है और इसी वजह से ये दोनों ही लगातार अपने एग्जाम्स में बहुत ही बुरा परफॉर्म कर रहे थे। और इसके बाद फरहान और राजू दोनों ही रैंचो को चैलेंज करते हैं कि अगर रैंचो अपने दिल की बात पिया को बता पाएगा तो फरहान जाकर अपने अब्बू को कहेगा कि उसे इंजीनियरिंग नहीं करनी है और राजू भी अपनी लाइफ के हर प्रॉब्लम्स को फेस करने से नहीं डरेगा और एग्जाम में अच्छे मार्क्स लाने की कोशिश करेगा। और अपने दोनों फ्रेंड्स की बातें सुनकर रैंचो रात को पिया से मिलने के लिए जाता है और उसे अपने दिल की बात बताता है। लेकिन आखिरकार ये देखा जाता है कि पिया की दीदी मोना भी वहाँ पर मौजूद थी और पिया रैंचो के मुंह से अपने दिल की बात सुनकर बहुत खुश थे। लेकिन इसके बाद ही राजू और फरहान नशे के हालत में वहाँ पर हल्ला मचाते हैं और वायरस को राजू का चेहरा दिख जाता है और उन्हें समझ में आता है कि रात को ये तीनों उनके घर आए थे। और इसके बाद वायरस राजू को अपने ऑफिस में बुलाते हैं और वो राजू को ये कहते हैं कि उसके पास दो ऑप्शन है, पहला वो खुद ये कॉलेज छोड़कर चला जाए और नहीं तो उनका गवाह बन जाए और वो रैंचो के खिलाफ बोले कि रैंचो ने वायरस के घर में हमला किया था, जिससे कि रैंचो को इस कॉलेज से निकाला जाए। लेकिन राजू इन दोनों में से कुछ भी करने के लिए तैयार नहीं था और वो सुइसाइड करने की कोशिश करता है, लेकिन सही वक्त पर उसे हॉस्पिटल लेकर आया जाता है और उसकी जान बच जाती है, लेकिन उसकी बॉडी पैरालाइज्ड हो जाती है। और रैंचो, फरहान और बाकी सब मिलकर बहुत कोशिश करते हैं राजू को जल्द से जल्द ठीक करने की। और राजू के इस कंडीशन की वजह से वायरस भी अब राजू को कॉलेज से सस्पेंड नहीं करते। इसके बाद देखा जाता है कि धीरे-धीरे कुछ महीनों में ही राजू ठीक होने लगता है और उनके कैंपस का वक्त भी आ गया था। और राजू हॉस्पिटल से ही अपने इंटरव्यू के लिए जाता है और इसके बाद देखा जाता है कि फरहान के बैग में जो लेटर था वो लेटर रैंचो ने पहले ही पोस्ट कर दिया था और उस लेटर के बदले जवाब भी आया था कि वो ही फेमस फोटोग्राफर फरहान का काम देखकर बहुत इम्प्रेस है और वो फरहान के साथ काम करने के लिए तैयार है। और ये बात जानकर फरहान बहुत खुश होता है, लेकिन उसे इस बात का डर था कि उसके अब्बू इसके लिए नहीं मानेंगे। और राजू फरहान को हिम्मत देता है और कहता है कि उन लोगों ने रैंचो से शर्त लगाई थी तो अब उन्हें पूरा भी करना पड़ेगा। और फिर देखा जाता है कि फरहान अपने अब्बू से जाकर कहता है कि उसे इंजीनियरिंग नहीं करनी है, बल्कि उसे वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना है। और वो अपने होने वाले काम के बारे में भी बताता है, लेकिन फरहान के अब्बू पहले बहुत ही मना करते हैं और लोग क्या कहेंगे, क्या सोचेंगे इसके बारे में कहते हैं। लेकिन फरहान अपने अब्बू को कहता है कि सिर्फ वो क्या सोचेंगे इससे ही उसे फर्क पड़ता है, लोगों की बातों से उसे कोई फर्क नहीं पड़ता। और आखिरकार फरहान के अब्बू उसके फीलिंग्स को समझते हैं और उसका साथ देने का फैसला करते हैं, जिस बात से फरहान भी बहुत खुश हो जाता है। दूसरी तरफ हम राजू को देखते हैं जो कि अपने इंटरव्यू के लिए आया था और अपने साथ होने वाले हर हादसे के बारे में वो बताता है। और इंटरव्यूअर देखते हैं कि राजू बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड है और उसका ये एटीट्यूड उन लोगों को अच्छा लगता है और वो लोग राजू को जॉब ऑफर करते हैं। और इसके बाद राजू और फरहान दोनों ही रैंचो के पास आते हैं और अपने दोनों फ्रेंड्स अपने अपने कामों में सक्सेसफुल हुए हैं, इस बात से रैंचो बहुत इमोशनल हो जाता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि वायरस ने रैंचो को जो चैलेंज किया था उसमें वो हार जाते हैं और राजू को कैंपस से जॉब मिल गया था, इसीलिए उनके मूछें काट दिए जाते हैं, जिस वजह से वो काफी गुस्सा होते हैं और वो डिसाइड करते हैं कि राजू को एग्जाम में फेल करवाने के लिए वो बहुत ही टफ क्वेश्चन पेपर बनाते हैं। और ये बात पिया सुन लेती है और इसके बाद पिया रैंचो को जाकर इसके बारे में बताती है और वो अपने डैड की ऑफिस की चाबी रैंचो को दे देती है, जिससे कि रैंचो जाकर वो क्वेश्चन पेपर्स चुरा कर ला सके। और रैंचो और फरहान जाकर क्वेश्चन पेपर्स चुरा कर लाता है और राजू को देते हैं, लेकिन राजू चीटिंग करने के लिए मना कर देता है। तो दूसरी तरफ हम देखते हैं कि वायरस को इसके बारे में पता चल जाता है और वो इन तीनों को कॉलेज से निकल जाने के लिए कहते हैं। और जिस दिन रात को ये सब कुछ हुआ था उस दिन बहुत बारिश हो रही थी और पूरा शहर पानी में डूब गया था। तो दूसरी तरफ वायरस के साथ पिया का झगड़ा हो जाता है और पिया अपने पापा को कहती है कि उनके बेटे का एक्सीडेंट नहीं बल्कि उसने सुसाइड किया था और उसका सुसाइड लेटर आज तक उन लोगों के पास है। और ये बात सुनकर वायरस हैरान हो जाते हैं क्योंकि वायरस अपने बेटे को एक इंजीनियर बनता हुआ देखना चाहते थे, लेकिन वो एक राइटर बनना चाहता था और ये बात वो अपने पापा को नहीं समझा पाया और डिप्रेशन में आकर उसने सुसाइड कर लिया था। और इतने दिनों तक मोना और पिया ने ये बात अपने पापा से छुपा कर रखी थी। इसके बाद पिया गुस्से में घर छोड़कर चली जाती है। और दूसरी तरफ ये देखा जाता है कि मोना का डिलीवरी का वक्त हो गया था और वायरस मोना को लेकर कहाँ जाएंगे समझ नहीं पा रहे थे, क्योंकि मोना को उस वक्त हॉस्पिटल ले जाना काफी मुश्किल था। और इसके बाद देखा जाता है कि रास्ते में ही रैंचो के साथ मोना की मुलाकात होती है और रैंचो, राजू और फरहान मिलकर मोना को कॉलेज कैंटीन में लेकर जाते हैं और रैंचो सभी स्टूडेंट्स के मदद से मोना की डिलीवरी होती है और उसे एक बेटा होता है। और इसके बाद ही रैंचो यहाँ से जाने लगता है, लेकिन वायरस रैंचो को अपना एक स्पेस पेन देता है एज अ ऑनर। और इसके बाद वो सब एग्जाम देते हैं और रैंचो फर्स्ट आता है और उन लोगों के ग्रेजुएशन डे के दिन ही रैंचो यहाँ से किसी को कुछ बिना बताए चला जाता है। और पिछले दस सालों से फरहान और राजू ने रैंचो को ढूंढने की बहुत कोशिश किया था, लेकिन उन्हें उसका कोई भी न्यूज़ नहीं मिला। और अब कहानी प्रेजेंट में आती है और हम देखते हैं कि फरहान, राजू और चतुर तीनों ही शिमला रैंचो के घर पहुंचते हैं, लेकिन वहां पर जाकर उन्हें पता चलता है कि असली रैंचो तो कोई और ही है और उस रैंचो से ही उन लोगों को असली कहानी पता चलती है। और असली रैंचो कहता है कि दरअसल वो उनके घर के मालिक का बेटा था और उसका नाम था छोटे, और बचपन से ही उसे पढ़ाई करने का बहुत शौक था और इसीलिए रैंचो छोटे से अपनी होमवर्क्स करवाता था। और इसके बाद एक दिन स्कूल के एक टीचर छोटे को देख लेते हैं और रैंचो के पिता के पास उसे लेकर आते हैं और रैंचो के पिता कहते हैं कि उसे जितना पढ़ना है पढ़े, लेकिन उनके बेटे के नाम से ही उसे इंजीनियरिंग की पढ़ाई करनी पड़ेगी और जो डिग्री मिलेगा वो उनके बेटे रणछोड़ दास का होगा। और छोटे के सामने ये शर्त रखी गई थी कि इंजीनियरिंग कंप्लीट करने के बाद वो कॉलेज के किसी के साथ भी कोई कांटेक्ट नहीं रखेगा और इसीलिए उसने ग्रेजुएशन डे के दिन ही किसी को कुछ बिना बताए वहां से चला गया था। और इसके बाद चतुर फरहान और राजू को कहता है कि दरअसल वो इंडिया पर फुंगसुक वांगडू नाम के एक इन्वेंटर के साथ एक मीटिंग के लिए आया था और इसी के थ्रू रैंचो के बारे में चतुर को पता चला और उसे लगा था कि रैंचो शिमला में है, लेकिन असली रैंचो कहता है कि वो इस वक्त लद्दाख में है और एक स्कूल चलाता है। और इसके बाद वो सब लद्दाख जाने के लिए निकलते हैं, लेकिन रास्ते में वो लोग पिया को लेने के लिए जाते हैं और उन्हें पता चलता है कि उस दिन पिया की शादी थी। और फिर फरहान और राजू जाकर पिया को समझाते हैं कि रैंचो उन्हें मिल गया है और पिया को अब किसी और से शादी करने की जरूरत नहीं है। और पिया भी बहुत हिम्मत जुटाकर शादी के मंडप से भागती है और उसकी शादी सुहास के साथ होने वाली थी। और इसके बाद वो सभी मिलकर लद्दाख रैंचो के स्कूल पहुंचते हैं और इतने दिनों बाद सारे फ्रेंड्स एक दूसरे को देखकर बहुत खुश होते हैं। और चतुर ये कहकर रैंचो का मजाक उड़ाता है कि वो अब सिर्फ एक स्कूल टीचर है और चतुर बहुत बड़ा बिजनेसमैन बन चुका है। और वायरस ने रैंचो को जो पेन दिया था वो भी चतुर ले लेता है, लेकिन इसके बाद ही चतुर को ये पता चलता है कि रैंचो ही असल में फुंगसुक वांगडू है, जिसके साथ वो बिजनेस डील करने के लिए आया था और वो मजाक में चतुर को ये कहता है कि वो उसके साथ कोई भी बिजनेस डील नहीं कर सकता है। और ये बात सुनकर चतुर अपना हार एक्सेप्ट कर लेता है और उससे माफी मांगता है और ये देखकर वो सभी फ्रेंड्स हंसने लगते हैं और वहाँ से भाग जाते हैं और चतुर भी उन लोगों के पीछे पीछे भागता है और इसी के साथ ही ये कहानी यहीं पर ही खत्म हो जाती है।